हेलो दोस्तों डेली हेल टिप्स में आपका स्वागत करती हूँ अगर आपके लिए वीडियो हेल्पुल है तो आप इस वीडियो को लाइक और शेर करें दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जाने वाले हैं अंजीर को दूद में उबाल कर पीने से होनी वाले फाइदों की बारे नी छी हाँ फ्रेंड्स अंजीर खाने में टेस्टी होनी के साह साह सिहत के लिए बहुत ही जियदा फाइदीमन होता है अंजीर का सीवन दूद के साथ करना सबसे जियादा फाइदीमन माना गया है यदि फ्रेंड्स आप वन वीक यन की एक हफते तक इसका सीवन रात को या फिर सुभा दूद के साथ दो से तीन अंजीर उबाल कर करते हैं तो आपको इसके ताकत का नुभव होने लगेगा कि ये कितना जियादा एफेक्टिव है छी हाँ फ्रेंड्स आपको बता दें कि अंजीर में भरपूर मातरा में कॉपर, सलफर और साथे क्लोरीन परियाब मातरा में होते हैं ताजे अंजीर में विटामिन A अत्यदिक पाया जाता है जबकि फ्रेंड्स विटामिन B और साथे C समानी होता है और फ्रेंड्स इसका सेवन हर कोई कर सकता है अंजीर एक ऐसा फल है फ्रेंड्स जिससे आप सुखा कर यानि कि ड्राइ करके भी से खा सकते हैं आमतर पर अंजीर का फल हर मौसम में नहीं मिलता है लेकिन इसका सूखा हुआ मेईवाज यानि कि फ्रेंड्स अंजीर का ड्राइफ रूट आपको आसानी से मिल जाता है 2-3 अंजीर का रोजाना सेवन करने से आप कई सारी वीवाईयों से बस सकते हैं तो चलिए आज किस वीडियो में हम जान लेते हैं दूद और साथी अंजीर के सीवन से हमें क्या फाइदे होते हैं जोस्तों सब्सक्राइब करें टेली हिल टिप्स को ये बिलकुल फ्री है और साथी बेल आइकोन को भी प्रेस कर दें ताकि आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले फ्रेंड्स दो से चार सुखे अंजीर सुभाशान दूद में गर्म करके खानी से कफ या फिर बलकम की मातरा घरती हैं और साथी शरीर में नई शक्ती आती हैं और दमा यान के आस्थमा रोग भी मिठता है उस तो रात को सोनी से पहले तीन से चार पके अंजीर दूद में बॉयल करके उसको सेवन करने से आप कप्स और सती बावासी रियान के पाइल्स के प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं मुग के चालों के ये अंजीर बहुत यस्यदा फाइदेमन हैं इसलिए फ्रेंट दिन में दो बार अंजीर का अरस मुख्य चालों पर लगाने से आपको बहुत जल्दी आरा मिलता है साथी फ्रेंट्स आप अंजीर वाला दूद भी पीछे दोस्तों अंजीर के पौधे से दूद को निकाल कर उस दूद में रूई को भीगो कर सणने वाले दांतों की नीचे रखनी से दांतों की कीड़े निष्ट होते हैं और साथी फ्रेंट्स आपके दांतों में हुनी वाला दड़ भी चीक हो जाता है अगर आपके चेहरे पर दाग धबबे आ गए हैं तो इने दूर करने के इलिए आप अंजीर का इस्तमाल कर सकते हैं इससे इस्तमाल करने के लिए फ्रेंट्स आप अंजीर को पीस कर आदे गगंटे के लिए से अपने फेस पर लगा कर छोर दीचे फिर आदे घंटे बाद अपने फेस को वश कर लीचे जी हाँ, ऐसे में फ्रेंट्स अगर आप लगातार एक हफते तक इस पेस्ट का यूस अपनी स्किन पर करते हैं तो इसे आपके चेहरे के दाग धबे निकल चाहेंगे और साथ आपका चेहरा बेदाग हो जाएगा दोस्तों अंजीर के इस्तमाल से आप अपने चेहरे से पिमपल्स की प्राब्लम को भी दूर कर सकते हैं पिमपल्स की समस्या से छुटकारा पाने के लिए आप अंजीर को कच्छे दूद में मिलाकर पीस लीचे अब इस पिस्ट को अपने चेहरे पर लगाएं और सूप जाने पर इसे थोली छे ऐसा कनने से फ्रेंड्स आपके पिमपल्स की समस्या दूर हो जाएगी आप चाहे तो नियावित रूप से अंजीर को दूद में भीगो कर खाएंगे तो इससे भी आपके चेहरे की कई दरहां की प्राब्लम्स दूर हो जाती है दोस्तों अंजीर में भरपूर मातरा में वीटामिन C मौजूद होता है जिसके कारण इसके सेवन से आपके स्किन में गलो आता है और साथी फ्रेंड्स अंजीर को दूद के साथ मिलाकर अपने स्किन पर लगाने से आपका चेहरा काफे स्यदा चमकदार और साथी गलोइंग हो जाता है दोस्तों थकावर्ट को दूर कीचे जी हाँ अंजीर का दूद के साथ सेवन कने से थकावर्ट दूर होती है जी हाँ सूखे अंजीर को पानी में बॉयल करके उसके पेस्ट का लेट करने से गले के भीतर की सुजन मिच जाती है एक सूखा अंजीर और साथी पांसे दस बदाम का दूद में डाल कर उबालिए अब इसमें थोड़ी सी छीनी को डाल कर हर दिन सुखा पिएंगे तो इससे खून साफ होता है, गर्मी शांत होती है, पेट साफ होता है, साथी फ्रेंड्स कब्स भी मिती है और साथी सबसे लाश में आपका शरीर बलवान और साथी टाकतवर भी बिनता है इसलिए फ्रेंड्स आप इस तरहां का अंजीर वाला दूद जरूर पीछे अंजीर के पेर की छाल, सौन, धनिया सब को बराबर लीचे और कूट कर रात को पानी में भीगो दीचे अब सुभा इसके बचे रस को चान कर पी लीचे इससे फ्रेंड्स आपके कमर में हुने वाला दर्ट ठीक हो जाएगा इसका सुब से लास्ट वाला फायदा है, फ्रेंड्स अंजीर के पेर की छाल को पानी के साथ पीछ लीचे फिर उसमें चाल गुणा घी को डाल कर उसे गर्म कीचे इसे हरताल की भस्म के साल सेवन कने से सफ़ेद दाग्याफे वाइट पैचस मिच जाते हैं इसलिए फ्रेंड्स आप इसका सेवन जरूर कीचे आपकी प्राब्लम सौल बचाएगी तो फ्रेंड्स ये थे अंशीर को दूद में बालकर पीनी से हुने वाले कुछ बेमिसाल फायदी अगर आप इस दरहां का दूद पीते हैं तो आप भी बहुत ज़्यदा हिल्दी हो जाएंगे तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक और न्यू हेल्थ अपडेट के साथ तब तक के लिए यू टेक गुड केर आफ यरसल्फ बाई